तोके गुड आफ्टरनून ओल उफ यू सक्षस मंतरा में आपका स्वागत है आज हम एक बहुत इंपोर्टन टॉपिक लेके आए हैं सिक्रिट ओफ सक्षस सफलता का रह्ष्य सफलता क्या है और उसका क्या रह्ष्य है और सफल व्यक्तियों में वो कौन-कौन सी क्वालिटी गुण पाए जाते हैं जो के वो सफल हो जाते हैं दूसरे रह जाते हैं तो आए हम शुरू करते हैं सक्ष्य तो पहले हम डिस्कस करेंगे के सफलता क्या है सफलता हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग हो सकती है कुछ व्यक्ति चाहते हैं कि हम पूरी धंदोलत इखटी करें कुछ लोग सोचते हैं कि हम स्पोर्ट्स परसन बनें कुछ हीरो हीरोईन बनें कुछ चाहते हैं कि हम एक वड़े लीडर बनें और इस तरह अनेकों लक्षे होते हैं लेकिन लोग मेनद करते हैं लेकिन सभी सफल नहीं होते तो उसका क्या राज है तो सब हम आए देखते हैं कि सफल व्यक्तियों में वे कौन से विशेश गुन है जिनके कारण वो उचाया चूँ जाते हैं और दूसरे रह जाते हैं जबके मैनत वो भी करते हैं तो आप आईए सिस्क्राइब आप को कॉलटी इज ही कि सिक्स स्टैप्स लीविडेर आप सी च्प्स स्टैप्स क्टोगेट सेक्शच सफर्वेक्तियों में यह बिच्छे क्वालिटी पाई जाती हैं तो एक एक करके डिसकस करते हैं फस्ट क्वालिटी क्या है अर्ली राइजिंग अर्ली राइजिंग कि अर्ली राइजिंग यह विक्ति वो होते हैं जो च्यार से च्छे बजे के बीच में अर्ली इंदा मोर्निंग उठते हैं और शैर सपाटे के लिए चले जाते हैं और वहां उस टाइम जब पूरा वर्ड स्वया होता है डिस्टक्शन से फ्रीफ होते हैं और यह अपने पर विशेश कंसेड्रेट कर पाते हैं तो यह फ्र्ट क्वालिटी है अर्ली राइजिंग तो सफल व्यक्तियों में यह क्वालिटी पाई गई है कि इनका स्टार्ट बहुत अच्छा होता है कहते हैं वेल बिगेन इस हाफ डन अगर शुर्वात अच्छी है तो अधा काम समझो हो गया है तो फर्स्ट स्टेप है अर्ली राइजिंग सेकेंड वर्क टू बोडी श्रील को काम देना है यह लोग अर्ली राइजिंग तो जाते ही हैं वाक करते हैं कुछ इन में स्विविंग करते हैं कुछ एक्सरसाइज करते हैं कुछ अपना योगा करते हैं तो यह लोग अपनी एनर्जी शुफूर्थी जो एक स्टोर करके चलते हैं और इनका इसलिए माइंड तेज होता है तो दूसरा क्योंकि वर्क टू बोडी हो जरूरी है श्रीर को अगर काम कहते ना चलती का नाम गाड़ी और पड़े लोग एको जन लगता है तो इसलिए वर्क टू बोडी फिजिक फिटनेस रखने के लिए यह लोग एक्सराइज करते हैं और इनहायल और एक्सहायल और अक्सिजन इनको मिलती है क्योंकि यह मोर्नी में निकलते हैं तो यह दूसरी क्वालिटी शफल व्यक्तिव में वर्क टू बोडी तीसरी क्वालिटी वर्क टू माइंड यह बहुत ज़लूरी है कि सफल व्यक्तिव प्रोपर लिसनिंग रीडिंग राइटिंग यह अच्छ टीवी शीरियल वगेरा या कोई अच्छी चीज़ें पोजिटिव चीज़ें यह देखते हैं और हमेशा अपना माइंड शार्प रखते हैं तो यह वर्क टू माइंड अच्छी किताब में पढ़ना महाप्रुशों से शिक्षाइं लेना तो यह बहुत जुगूरी है तो यह सफल विक्तिव में यह क्वालिटी भी पाई गई है चोट्था प्लानिंग और अफे प्लानिंग ओफ डेड यह लोग प्लानिंग बना के चलते हैं दिन पर की प्लानिंग बनाते हैं और वैटर यह है कि प्लानिंग एक दें पहले भी बनाए कि जीन तो हमें यह यह लोगों के पास प्लानिंग होते हैं करना क्या है तो प्लानिंग के साथ यह जीते हैं तो यह लोग सफल लोगों की एक फ्वोथ कोड़ी हो फिक पोजेटिव एटिचूट सब्सक्राइब लोगों में पोजेटिव एटिचूट मिलेगा ये नेगेटिवीटी से दूर रहते हैं इनकी बुक्स में नेगेटिव नाम की कोई चीज नहीं होती कि कोई काम नहीं हो सकता है इनकी थिंकिंग होती है कि everything is possible और ये उस दावना से चलते हैं और ये प्राइस हखल होते हैं क्योंकि पोजेटिव एटिचूट जो confidence in us ये और confidence बढ़ाता है तो friends ये पांच चीजें इन इन में पाई गई है शिक्ष्ट और मोस्ट इंपोर्टेंट पीज इज क्रेज क्रेज जुनून सफल विक्तियों में किसी काम को करने का जुनून पाया जाता है उनकी thinking है कि करना है उनके अंदर एक आग होती है शरीर के अंदर जलन होती है कि ये करना है तो इनके अंदर जुनून होता है कहते हैं न कि भई अगर आपके पास आप हड़ वर्कर हैं ओनेस्ट हैं डिसिप्लिन लाइफ हैं और एजुकेटिड भी हैं लेकिन एजुकेशन के साथ अगर जनून किसी लक्से को फिक्स लक्से को निर्दारित लक्से को अच्छीव करने का जनून नहीं है तो भी आप इतना कुछ बड़ा नहीं कर सकते हैं कि आप दो वक्त की मोस्ट इंपूर्डेट्ट檉इंट करीज होना चाहिए चाहिए कोई किषी डैक्श्ट पास करने का है या कोई और काम करनें का है यह यह तिन शफल्वक्तियों में यह दून पांगा तो किस below करें करें लाइक को शेयर करें थाकि लोग को तक फैदा कोंचे और जनून के विशे में मैं एक चीज और कोंगा कि जनून एक ऐसी चीज है जो इनसान में वो सकती positive thinking के साथ वो सकती देती है कि कोई भी काम कि ये दिना रहे नहीं सकता है इनसान में अगर जनून है उसको दिन रात उसमें चेस्टा लगी रहती है कि ये करना है किसी ने कहा है कौन कहता है आसमान में छेद नहीं हो सकता एक धिला यारो तसली से फैंको तो शही कौन कहता आसमान में छेद नहीं हो सकता एक धिला तसली से फैंको यारो यानि कौन सा ऐसा काम है जो इस अंसार में हो नहीं सकता तो जनून इन पांच उपर के साथ अगर जनून है और यह सिक्स स्टेप्स हैं तो कोई ऐसी ताकत नहीं कोई इनसान को उचाईयो चूने में कमी बने या सफलता के कदम ना चुमे तो मैं आप लोगों के रिक्वेस्ट करूंगा कि आप यह देखिए कि आपके अंदर यह सिक स्टेप्स या सिक्स क्वालिटीज हैं यदि हैं तो आप निश्टित रूप से जीवन में सफल होंगे और सुकी जीवन वैदित करेंगे और अगर एकार की कमी है तो उसका पूरा करते हुए जनून के साथ आप आगे बढ़िए तो दिन्नवाद थैंक यू फिर मिलते हैं क से कचे विलिओ के साथ, ओके